आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है। और आज क्लास इलेवेंथ का एग्जाम था और यहाँ पर मैं आप लोगों को math का आंसर की बताने वाला हूँ। तो फटाफट आप लोग अपने क्वेश्चन पेपर को निकाल लीजिए और देखिए कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन का आंसर सही किया है और कितने क्वेश्चन का आंसर गलत किया है। देखिए आप लोगों का math में जो क्वेश्चन आया है, मैक्सिमम क्वेश्चन जो मैंने आप लोगों को पढ़ाया था वहीं से आया है। अगर भाई आप लोगों ने पढ़ा होगा तो अच्छे तरीके से एग्जाम दिया है और अगर नहीं भी पढ़ा तब भी हो सके आप लोग अच्छे तरीके से दिए होंगे। लेकिन अगर आप लोग पढ़ते ना मेरे वीडियो को तो जरूर आप लोगों को हेल्प होता। और देखिए मुझे आंसर की बनाने में थोड़ा सा लेट हो गया, अभी फिलहाल मैं हॉस्पिटल में हूँ, माँ को लेकर आया हूँ, लेकिन मैंने सोचा कि चलो भाई आप लोगों के लिए आंसर की बना दिया जाए ताकि आप लोग मिला लें इससे। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को आंसर की दे रहा हूँ, फटाफट आप लोग, आप लोग यहाँ पर मिला लीजिए और जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दें। तो देखो यहाँ पर हमारे पास जो पहला जो क्वेश्चन है, question number one, question number one का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, ठीक है। एक का सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो होगा और पहले से जो टिक किया हुआ है उसके ऊपर आप लोगों को ध्यान नहीं देना है। यहाँ पर मैं आप लोगों को जो आंसर बताऊँगा बस आप लोगों को वही, उसी के ऊपर ध्यान देना है और उसी से आप लोगों को मिलाना है। तो क्वेश्चन नंबर एक का सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो हो गया। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर दो देख लेते हैं। देख लो भाई क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो को जब आप लोग सॉल्व करोगे तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, बत्तीस इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर तीन और क्वेश्चन नंबर तीन का हमारा यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर तीन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, यहाँ पर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर चार और क्वेश्चन नंबर चार का यहाँ पर हमारा जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। चार का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। डी मॉर्गन्स वाला क्वेश्चन है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर यूनियन है तो ये हमारा इंटरसेक्शन हो जाएगा, ए डैश हो जाएगा, बी डैश हो जाएगा, इस प्रकार से हमारा हो जाता है। तो कितना सिंपल सिंपल क्वेश्चन दिया है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। तो चार का यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। आप लोग फटाक से मिला लीजिए, हो सके आपको बाहर से कुछ गाड़ी वगैरह का हो सके आवाज़ आप लोगों को सुनाई दे सकता है, क्योंकि एक्चुअल में मैं रोड में बैठा हुआ हूँ और यहीं से मैं वीडियो बना रहा हूँ। चलिए कोई नहीं, चलिए आगे मिलाते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच देख लेते हैं। देख लो भाई क्वेश्चन नंबर पाँच और क्वेश्चन नंबर पाँच का हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, यानी कि नौ इसका सही आंसर हो जाएगा। देखो भाई आगे क्लास ट्वेल्थ का भी आप लोगों को धाकड़ तैयारी कराऊंगा मैं, टेंशन नहीं लेना है। जैसे आप लोगों का एग्जाम तो खत्म हो गया, अब दो चार दिन के भीतर से हम लोग क्लास ट्वेल्थ का न्यू सेशन शुरू करेंगे और ए टू जेड हर एक चीज़ को अच्छे तरीके से देखेंगे। इसमें हमें कम समय मिला इसलिए अच्छे तरीके से तैयारी नहीं हुआ, लेकिन आगे आप लोगों का बहुत एकदम धाकड़ तैयारी होने वाला है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्स और क्वेश्चन नंबर सिक्स का यहाँ पर हमारा जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन होगा। यही क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बताया था, हूबहू यहाँ पर आ चुका है। मैक्सिमम क्वेश्चंस टच किया है, अगर मैं बोलूँ ना तो 99% क्वेश्चन टच किया है जो भी मैं, मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। ऐसे तो हर एक चैप्टर्स को मैं नहीं पढ़ा पाया, लेकिन जितना भी पढ़ाया था मैक्सिमम क्वेश्चन टच किया है, आप लोग चाहे तो देख सकते हो। तो यहाँ पर छः का सही उत्तर हो गया ऑप्शन नंबर तीन हो गया। क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात देख लो, ये भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। तो क्वेश्चन नंबर सात का यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर हो जाएगा हमारा सही। सात का क्या हो गया, ऑप्शन नंबर दो हो गया, एक सौ अस्सी डिग्री बटा पाई इसका सही उत्तर हो गया। क्वेश्चन नंबर आठ देख लो। क्वेश्चन नंबर आठ का जो यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। आठ का क्या हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन इसका सही होगा, root under three by two इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ देख लेते हैं और क्वेश्चन नंबर नौ का जो हमारे यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक इसका सही उत्तर हो जाएगा, टेन पचपन डिग्री इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नौ का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस देख लेते हैं और क्वेश्चन नंबर दस का यहाँ पर हमारा जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। दस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। N pi by three plus pi by twelve ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। दस का यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेते हैं। देख लो भाई क्वेश्चन नंबर ग्यारह और क्वेश्चन नंबर ग्यारह का यहाँ पर हमारा जो सही आंसर हो जाएगा ग्यारह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। ग्यारह का क्या होगा, ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, यानी कि जीरो आएगा। जब इसको आप लोग सॉल्व करोगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही हो गया। क्वेश्चन नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं। देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। देखो क्वेश्चन नंबर बारह ये रहा। जब आप लोग क्वेश्चन नंबर बारह को सॉल्व करोगे तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बारह में जो हमारा आंसर आएगा दो आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर चार इसका सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार सही होगा, ठीक है। बारह का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार, यानी इसका दो आंसर आएगा, यहाँ पर दो आंसर आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर चार इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देख लो भाई। क्वेश्चन नंबर तेरह का यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा तेरह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। देखो जब भी पोलर फॉर्म में बदलते हैं तो आर यहाँ पर हमारा आता है, R cos theta plus I sine theta होता है, तो तेरह का सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन हो गया। क्वेश्चन नंबर चौदह देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह हमारे पास क्या है और क्वेश्चन नंबर चौदह का यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा चौदह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। जब यहाँ पर आप लोग x square plus two x plus दस बराबर जीरो को जब सॉल्व करोगे तो ये हमारा आएगा minus one plus minus three i, ये आ जाएगा, ठीक है। चौदह का सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। इसको आप लोग नोट डाउन करिए, मिला लीजिए फटाफट। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लेते हैं। देखो भाई क्वेश्चन नंबर पंद्रह ये हमारा इनइक्वलिटीज का क्वेश्चन है और यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट है, क्वेश्चन में थोड़ा सा मिसप्रिंट है, इसलिए फिलहाल अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर पंद्रह को छोड़ देते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में कुछ यहाँ पर मिसप्रिंट मुझे लग रहा है, तो फिलहाल अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर पंद्रह को छोड़ देते हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह को मिला लेते हैं। देखो हुबहू मैंने आप लोगों को सुबह यही वाला पढ़ाया था, जब मैं आपको परमुटेशन कम्बिनेशन फैक्टोरियल पढ़ा रहा था तो यही चीज़ पढ़ा रहा था और ये क्वेश्चन आप लोगों का आया हुआ है। तो सोलह का यहाँ पर हमारा जो सही आंसर हो जाएगा सोलह का हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, यानी कि चौंसठ इसका सही उत्तर होगा, यानी एक्स का मान यहाँ पर कितना आएगा सिक्सटी फोर आ जाएगा। तो सोलह का क्या हो गया, ऑप्शन नंबर चार हमारा सही हो गया। क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लो। क्वेश्चन नंबर सत्रह यहाँ पर क्या दिया है, देखिए सिंपल सा फॉर्मूला मैंने आप लोगों को परमुटेशन सुबह ही पढ़ाया था और यहीं से क्वेश्चन आया है। तो यहाँ पर एन पी आर जो होता है, एन पी आर का जो हमारा फॉर्मूला हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सत्रह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, यानी कि एन का फैक्टोरियल हो जाएगा, नीचे हमारे क्या हो जाएगा एन माइनस are का फैक्टोरियल हो जाएगा। तो ये होता है फॉर्मूला मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, ठीक है। तो सत्रह का सही उत्तर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर हमारा सही हो गया। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह देख लेते हैं। देख लो क्वेश्चन नंबर अठारह वेरी सिंपल क्वेश्चन है, इस प्रकार का मैंने आप लोगों को आज सुबह ही बताया है। और अठारह का यहाँ पर हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, यानी कि इसका हमारा जो सही आंसर होगा अठारह क्या हो जाएगा यहाँ पर बारह इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि अठारह का ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही हो जाएगा, मिला लीजिए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लो भाई, ये भी मैंने आप लोगों को आज सुबह ही बताया है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जो हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस का हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, यानी कि पाँच इसका सही उत्तर हो जाएगा। उन्नीस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस देख लेते हैं। देख लो क्वेश्चन नंबर बीस, और क्वेश्चन नंबर बीस देखो कितना सिंपल सा क्वेश्चन दिया था, मैंने आप लोगों को सुबह ट्रिक बताया था। यहाँ पर नौ रहेगा ना तो कुछ नहीं करना होता, नौ में एक जोड़ देते हैं हम लोग, तो नौ कितना हो गया दस हो गया, तो ये हो गया इसका आंसर। बीस का सही उत्तर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर चार हो गया, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, क्वेश्चन नंबर 21 का यहाँ पर जब आप लोग इसको एक्सपेंड करोगे तो यहाँ पर जो आरथ टर्म आएगा क्या आ जाएगा यहाँ पर, तो 21 का सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर 2 होगा। ये भी मैंने आप लोगों को आज सुबह ही पढ़ाया है। 21 का सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, 21 का 2 हो गया। क्वेश्चन नंबर 22 की ओर चलते हैं, हाँ क्वेश्चन नंबर 22 देख लेते हैं। देख लो क्वेश्चन नंबर 22, ये ए पी जी पी का है, ठीक है, बहुत ही आसान सा प्रश्न है जो कि आप लोगों ने क्लास टेंथ में ही पढ़ा है ये सब चीज़। तो 22 का यहाँ पर हमारा जो सही उत्तर हो जाएगा, 22 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, यानी कि 52 इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा। 22 का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, 52 इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 23 देख लेते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर 23 देख लो, कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन हमें दिया है। यहाँ पर हमें एन का वैल्यू निकालना है, तो यहाँ पर एन का जो हमारा वैल्यू हो जाएगा 8 होगा। 23 का सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा, 8 इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलो क्वेश्चन नंबर 24 देख लेते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 24, क्वेश्चन नंबर 24 का जब आप लोग यहाँ पर इसको आप लोग जब बनाइएगा तो क्वेश्चन नंबर 24 का जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, यानी कि ए एम जो होगा वो जी एम से या तो बड़ा होगा या फिर बराबर होगा। 24 का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 25 देख लेते हैं। देखिए स्लोप भी मैंने आप लोगों को सुबह ही पढ़ाया था, बहुत ही सिंपल और ईजी तरीके से, शायद यही वाला क्वेश्चन पढ़ाया होगा मैं आप लोगों को। तो 25 का हमारा यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा, 25 का हो जाएगा हमारा यहाँ पर नॉट डिफाइंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइंड। 25 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 26 की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 26। और क्वेश्चन नंबर 26 का हमारा यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा, 26 का हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, यानी कि 8 इसका आंसर आएगा। ये ये हमारा क्या है, परपेंडिकुलर देन ए का वैल्यू हमारा जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, यहाँ पर 8 आएगा, इनका ऑप्शन नंबर 4 इसका सही हो जाएगा। 26 का राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर 4 हो गया। आगे चलो क्वेश्चन नंबर 27 देख लेते हैं। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 27 हमारे पास क्या है। तो क्वेश्चन नंबर 27 को जब आप लोग सॉल्व करोगे भाई, यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया कि एक पॉइंट रहेगा और अगर किसी भी लाइन के पैरेलल अगर ये रहेगा तो किस प्रकार से यहाँ पर आप लोग निकालिएगा इक्वेशन। तो 27 का हमारा यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 इसका सही हो जाएगा। 27 का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, यानी कि three x plus four Y बराबर चौबीस ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 28 देख लेते हैं। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 28। तो क्वेश्चन नंबर 28 यहाँ पर डिस्टेंस बिटवीन दो यहाँ पर पैरेलल लाइन्स है, इसका हमें डिस्टेंस निकालना है। तो 28 का जो हमारा सही उत्तर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा, यानी कि मॉड डी माइनस सी बटा root under A square plus B square, ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। 28 का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 29 देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 29, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 29 बहुत ही आसान सा प्रश्न है। मैंने आप लोगों को बताया कि बताया कि जब सेंटर और रेडियस दिया रहे तो आप लोग सर्किल का इक्वेशन किस प्रकार से निकालेंगे, मैंने आप लोगों को बताया था। और ये देखिए आया हुआ क्वेश्चन है। तो 29 का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 यहाँ पर सही हो जाएगा। 29 का यहाँ पर ऑप्शन नंबर 2 हमारा सही हो जाएगा, फटाफट मिला लीजिए। क्वेश्चन नंबर 30 देख लेते हैं। देखो भाई क्वेश्चन नंबर 30 भी मैंने आप लोगों को पढ़ा दिया कि पैराबोला का आप लोग फोकस किस प्रकार से निकालोगे। तो यहाँ पर एक पैराबोला दिया हुआ है, इसका फोकस जो हो जाएगा किस प्रकार से आप लोग निकालेंगे। तो तीस का जो हमारा सही उत्तर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, जीरो कॉमा चार इसका राइट आंसर होगा। तीस का क्या हो गया, ऑप्शन नंबर दो हो गया। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर इकतीस देख लेते हैं। देख लो यहाँ पर इसेंट्रिसिटी निकालना है, यानी कि ई का मान निकालना है। मैंने आप लोगों को इलिप्स में पढ़ाया है। तो इकतीस का जो हमारा यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, इकतीस का हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, रूट अंडर बीस बटा छः होगा, ठीक है, ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। इकतीस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर तीन हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस देख लो भाई, ये भी मैंने आप लोगों को पढ़ाई कि डिस्टेंस किस प्रकार से निकालिएगा जब आपको दो पॉइंट्स दिया रहेगा तो। तो बत्तीस का यहाँ पर सही उत्तर होगा हमारा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, दो रूट पाँच यहाँ पर इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पर? दो रूट पाँच हो जाएगा बत्तीस का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर तैंतीस देख लो, और क्वेश्चन नंबर तैंतीस का जो हमारा यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा तैंतीस का, जब आप लोग इसको सॉल्व करोगे लिमिट का क्वेश्चन है, मैंने आप लोगों को लिमिट आज भोरे भोरे पढ़ाया है, ये भी क्वेश्चन पढ़ाया था, ये भी क्वेश्चन पढ़ाया है, जो जो पढ़ाया है भाई मैक्सिमम क्वेश्चन टच किया है, आप लोग देख सकते हो। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर जो हमारे तैंतीस है, क्वेश्चन नंबर तैंतीस का जो हमारे यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। तैंतीस का क्या होगा? ऑप्शन नंबर तीन होगा, यानी कि माइनस चार इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस का जो हमारा सही उत्तर हो जाएगा, चौंतीस का होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर चार होगा, यानी कि एक बटा दो इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देख लेते हैं भाई, देखो ये भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। क्वेश्चन नंबर पैंतीस का यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, यानी कि दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। पैंतीस का क्या होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक होगा, यानी कि दो इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखो यहाँ पर एक सिंपल सा एक आ, मतलब एक फार्मूला है d upon d x cot x का। तो कॉट एक्स का फार्मूला क्या होता है? तो माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स होता है। तो छत्तीस का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पर दो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देख लो भाई, ये भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया है आज सुबह ही। तो सैंतीस का यहाँ पर हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। सैंतीस का क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि कॉस टू एक्स हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देख लेते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर अड़तीस जब आप लोग इसको सॉल्व करोगे तो अड़तीस का जो हमारा सही उत्तर आएगा ऑप्शन नंबर एक आएगा, यानी कि नब्बे इसका आंसर हमारा आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस देख लेते हैं। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर उनचालीस, ये देखिए हुबहू मैंने जो पढ़ाया था वही आया है, इम्पॉसिबल इवेंट्स बोला है। तो इसके लिए जो हमारा हो जाएगा प्रोबेबिलिटी कितना हो जाएगा, यहाँ पर जीरो हो जाएगा। तो उनचालीस का सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस देख लो भाई, क्वेश्चन नंबर चालीस, ठीक है, क्वेश्चन नंबर चालीस को जब आप लोग सॉल्व करोगे तो चालीस का सही उत्तर आएगा हमारा ऑप्शन नंबर दो आएगा, सात बटा बारह इसका आंसर आ जाएगा। तो आप लोग फटाफट नीचे कमेंट करके बताइए कि आप लोगों का कितना नंबर आया है। और हम लोग क्लास ट्वेल्थ का मतलब जो पढ़ाई होगा बहुत ही जल्द शुरू करने वाले हैं, इसलिए फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करिए और जितना हो सके वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।